जय हिंद साथियों, मेरा नाम है Akash maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channal All QP Study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज वीडियो में बात करने वाला हूं SSB Tradesman Driver की जो New Recruitment आई थी, काफ़ी अच्छी वैकेंसी आई हुई थी। इसके फिजिकल डेट को लेकर साथ साथ इसके रिटन एग्जाम क्या होगी, पूरी कंप्लीट जानकारी आप लोगों को बिल्कुल नोटिस के माध्यम से देने वाला हूं। आप लोगों को वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखते रहना। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना तथा इसी प्रकार से नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। तो मैंने जो है SSB Tradesman Driver के लिए काफ़ी दिनों से वैकेंसी रुकी हुई थी, तो इसका एक आरटीआई फाइल किया हुआ था बहुत दिनों पहले ही, उसका फाइनली रिप्लाई आ चुका है। तो हम लोग देखेंगे आरटीआई में इसका क्या जवाब आया हुआ है। साथ साथ आप लोगों का जो है, क्या आप लोगों का फिजिकल डेट दिया गया है, रिटन एग्जाम क्या डेट दिया गया है, इसके बारे में हम लोग जानने वाले हैं। तो चलिए फटाफट मैं उस पीडीएफ को ओपन कर ले रहा हूँ, वहाँ से जानकारी आप लोगों को दे देता हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मेरे मेल पर जो है ये पीडीएफ जो है छः तारीख को, ठीक है, छः तारीख को इसका जो है अपडेट आ चुका था और ईमेल द्वारा ये चीज़ें आई थी। यहाँ पर देख सकते हैं भारत सरकार गृह मंत्रालय महानिदेशक कार्यालय जो है यहाँ पर सशक्त सीमा बल यानी कि एसएसबी आप लोगों को दिया गया है। यहाँ पर मेरे नाम और डिटेल्स कुछ यहाँ पर फिल किए गए थे, जिसको मैंने यहाँ पर हाइड कर दिया। वो साथ साथ यहाँ पर मेरा क्रमांक था, उसको जो है मैंने यहाँ पर इसको हाइड कर दिया गया, ठीक है। यहाँ पर कहा गया है कृपया आपके सूचना का अधिकार अधिनियम आवेदन क्रमांक दिनांक जो है चौबीस बारह दो हज़ार बाईस का संदर्भ ग्रहण करें, जिसके माध्यम से अपने सशस्त्र सीमा बल द्वारा आयोजित आरक्षित ट्रेडमैन 2020 भर्ती परीक्षा के संबंध में सूचना मांगी है। ये सूचना मैंने मांगी हुई थी इसके बारे में कि इसका रिजल्ट जो है, सॉरी फिजिकल कब होने वाला है, क्योंकि सबसे पहले आप लोगों का इसका फिजिकल ही कराया जाएगा। तो फिजिकल कब होगा उसके बारे में जो है मैंने सूचना मांगी हुई थी उसके बारे में। तो इस संबंध में आपको यह सूचित किया जाता है कि सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की धारा 24(1 के तहत सशस्त्र सीमा बल के भ्रष्टाचार और मानव अधिकार हनन के मामले को छोड़कर सभी मामलों में मुक्त रखा गया। चूंकि आपके द्वारा मांगी गई सूचना भ्रष्टाचार एवं मानवाधिकार हनन से संबंधित नहीं है, अतः सशस्त्र सीमा बल द्वारा सूचना नहीं दी जा रही है और आपके द्वारा प्रस्तुत सूचना का अधिकार निवेदन, ठीक है, दिनांक चौबीस बारह दो हज़ार का निस्तारण किया जाता है, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने इसके बारे में अभी जो है कुछ भी नहीं कहा। इस संबंध में आपको यह सूचित किया जाता है कि सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 धारा 24(1 के तहत जो है सशस्त्र सीमा बल को भ्रष्टाचार मानवाधिकार हनन मामलों को छोड़कर सभी मामलों को मुक्त रखा जाता है, ठीक है। इसके बारे में यहाँ पर इन्होंने डिटेल कर रखा हुआ है और मैं आप लोगों को इसके बारे में और भी यहाँ पर दे देता हूँ जानकारी। यदि आप सूचना का अधिकार दो हज़ार दो हज़ार पाँच की धारा उन्नीस वन के अनुसार अपील करना चाहते हैं तो इस पत्र के प्राप्त होने के 30 दिनों के अंदर निम्नलिखित अपीली अधिकारी को आपका अपील प्रस्तुत कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि यहाँ पर इन्होंने जो है इसके बारे में कोई रिप्लाई नहीं दिया हुआ है कब तक आप लोगों का फिजिकल होने वाला है, बट इन्होंने कहा हुआ है ये चीज़ें है।
कि ये जो आप लोगों ने जो मांगी मांग रखी हुई है इसको मैं जो है तीस दिनों के अंदर ही जो है इसके उच्च अधिकारियों को जो है इस अपील को वहाँ पर पहुँचा दिया जाएगा, जिसके बारे में जो है जल्द से जल्द कार्रवाई करने की यहाँ पर उनका जो है अपील आगे भेजा जाएगा, ठीक है। तो इसके संदर्भ में मैं आप लोगों को एक अनुमानता डेट बता सकता हूँ, बट जो है ये होगा या फिर नहीं होगा, कुछ बच्चों के मन में ये भी डाउट आ रही है कि इसको जो है कैंसिल कर दिया गया, बट ऐसा नहीं है, भर्ती अभी कैंसिल नहीं हुई है। यदि कैंसिल होगी तो इसका नोटिफिकेशन भी जारी किया जाएगा कि इस भर्ती को कैंसिल कर दिया जाएगा है। फिलहाल इसके संदर्भ में कोई नोटिफिकेशन नहीं जारी किया गया और वहां से भी जो है आरटीआई का भी रिप्लाई है कि अभी तक भर्ती का कैंसिल नहीं की गई, आप लोगों को भर्ती होगी बट थोड़ा सा समय लगेगा, ठीक है। तो मार्च तक आप लोगों का फिजिकल, ठीक है, ये मैं आप लोगों को एक जो है अनुमानित डेट बता रहा हूँ, मार्च तक आप लोगों के फिजिकल होंगे, इससे पहले आप लोगों का फिजिकल नहीं होगा, ठीक है। कोई कितना भी कह दे कि आप लोगों का फरवरी में होगा, मार्च में होगा, तो ऐसा नहीं है, मार्च में ही आप लोगों का फिजिकल होगा, इससे पहले ना, इसके बाद हो सकता है, ठीक है, लेकिन मार्च से पहले आप लोगों का फिजिकल नहीं है। लास्ट मार्च तक आप लोगों की फिजिकल की संभावना है और जो फिजिकल कंप्लीट हो जाएगा तो उसके जब एक से डेढ़ मंथ बाद आप लोगों का जो है एग्जाम भी कंडक्ट करा लिया जाएगा, ठीक है। ये एक्सपेक्टेड डेट है। और फिलहाल जो है यहाँ पर जो मैंने आरटीआई फाइल किया हुआ था इसमें भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया हुआ है, डेट नहीं बताया हुआ, ना ही कोई मंथ बताया हुआ है। ये मैं आप लोगों को एक अनुमानित डेट बता रहा हूँ। इन्होंने बताया हुआ तीस दिनों के भीतर आप लोगों को अधिकारियों को जो है अपील जो आपने की है इसको हम भेजेंगे, ठीक है। तो वहाँ से रिप्लाई आने में उसके बारे में काम करने के लिए जो है आगे जो है फाइलों को बढ़ाने में थोड़ा समय लगेगा, बट ये मार्च आप लोग लास्ट मार्च मान सकते हैं, दो महीने का समय लगेगा, लास्ट मार्च या फिर आप लोगों का अप्रैल मंथ में फिजिकल होने की संभावनाएं हैं, इससे पहले आप लोगों के फिजिकल नहीं होंगे, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों को जो है ये वीडियो समझ में आ चुका होगा। मेरे पास जो जानकारी थी मैंने आप लोगों को बता दिया हुआ है। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को जो है लाइक कर देना, साथ साथ चैनल को नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। बाकी मैं आप लोगों को ऐसे ही नई जानकारी के साथ नई वीडियो मिलूंगा, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।